आज ईद है और आप सबको मैं एक अलग तरीके से, एक अपने इनोवेटिव तरीके से, जो लोग मुझे जानते हैं कि मैं जाहिर सी बात है बहुत चीज़ों के साथ हूँ, बहुत चीज़ों के खिलाफ हूँ, तो मेरा अपना एक तरीका है अपने मुसलमान भाइयों को, दोस्तों को, सबको एक बधाई देने का। लेकिन अगर मैं बकरीद के नॉर्मल जेन्युइन कॉन्सेप्ट के साथ हूँ तो मैं अपने साथ गलत कर रहा हूँ, अपने कॉन्सेप्ट के साथ, अपने चैनल के साथ। तो आज इस वीडियो में आपको एक नया अंदाज़ दिखेगा बकरीद की बधाई का, और इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और अगर मेरे तर्क से, अगर मेरे इस पूरी वीडियो से आप सहमति रखते हैं तो शेयर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपकी अपनी राय कि आप इस बकरीद को कैसे मनाना चाहते हैं और आपका क्या सोचना है इस मुद्दे पे।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
तो आज हम जानेंगे कि लोग बकरीद कैसे मनाते हैं और आज आपको पता चलने वाला है कि बकरीद मनाने का असली कारण क्या था। बकरीद मनाने का असली कारण आपको तब पता चलेगा जब आप पास्ट में जाएंगे। पास्ट में जाएंगे मतलब एक व्यक्ति था जिसकी परीक्षा अल्लाह ने ली और उन्होंने कहा कि तुम अपनी सबसे कीमती चीज़ दांव पे लगाओ। तो उसने अपने बेटे को सबसे कीमती चीज़ मानी और दांव पे लगा दिया। जब उसने दांव पे लगा दिया तो उसके बाद आ, अल्लाह ने उसके ईमान को परखते हुए उस बच्चे की जगह बकरे को रख दिया और ऐसे पहली बार कुर्बानी हुई। तो वो प्रथा आगे बढ़ती गई और लोगों ने बच्चे की जगह बकरा रखना शुरू कर दिया। तो मतलब आ, किसी ना किसी का तो बच्चा गया, लेकिन वो लोग ये भूल गए कि कीमती चीज़ रखनी थी, अपनी कीमती चीज़ रखनी थी, किसी बकरे की कीमती चीज़ नहीं रखनी थी, किसी बकरे का परिवार नहीं उजाड़ना था। और वो प्रथा आज तक चलती आ रही है। हमें लोग बहुत ज्ञान देते हैं कि वाटरलेस होली मनाओ, साउंडलेस या नॉइज़लेस दिवाली मनाओ, लेकिन कोई ब्लडलेस बकरीद मनाने की बात नहीं कहता। उन्हें कहो तो लोग कहते हैं कि ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। मैं कहता हूँ पॉसिबल है, आप बकरा मत काटिए। तो फिर सबको इतिहास याद दिलाना पड़ता है कि ऐसा क्यों था। अब इसमें तर्क ये है कि आज के ज़माने में आपको अपने ईमान की परीक्षा करनी है, आपको एक्चुअल रिचुअल फॉलो करना है, तो अपने परिवार वालों को आप काटना शुरू करिए। आपको फिर ऐसा पता चलेगा कि या तो आपका ईमान बहुत ज़्यादा है, बहुत सही है, बहुत पक्का है, और आपको इस सदी में भी, इस कलयुग में भी आपको चमत्कार देखने को मिलेंगे कि बच्चे की जगह बकरे आने लग गए। तब तो आ, बकरों की प्रोडक्शन भी बढ़ जाएगी और आपको हट्टा कट्टा मीट मिल जाएगा फ्री में और आपके ईमान की भी परख हो जाएगी। और इससे क्या होगा, हमें आपत्ति तब नहीं होगी कि खून की इतनी सारी नदियाँ कैसे बहने लगी। आपको किस्सा तो याद ही होगा कि एक जगह इतना ज़्यादा हो गया था कि खून लोगों के नलों से टपकने लग गया था। खैर, तो मेरा आपसे सुझाव एक ही है, या तो इस बकरीद अपनी कीमती चीज़ आप जिसको भी माने उसको काटना शुरू करिए, और आपके ईमान की टेस्टिंग हो जाएगी और वो बकरीद आपकी सबसे सुखद बकरीद होगी। और अगर आपको अपने ईमान पे डाउट है तो बकरा तो आपकी सबसे कीमती चीज़ कभी नहीं थी, वो आपके लालच का हिस्सा था, क्योंकि आपको खाना था। आपको 10 किलो, 50 किलो, 100 किलो वेज खिला के आपको कुछ किलो का बकरा चाहिए, कुछ किलो का मीट चाहिए। आप लिटरली सबसे बड़े बेवकूफ़ हैं। खैर, मैं यहाँ लोगों को वेजिटेरियन बनने के लिए प्रेरित नहीं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी लॉजिक अपनी जगह पे है और इलॉजिकल चीज़ जो आज तक चलती आ रही है, मैं किसी के फेथ पे क्वेश्चन नहीं कर सकता, लेकिन किसी का फेथ अगर ह्यूमैनिटी के ऊपर हो तो इससे बड़ा क्वेश्चनेबल टॉपिक हो ही क्या सकता है। खैर, कोई बुरा ना माने मेरी बात को, मेरा अपना पॉइंट है, मेरा अपना ओपिनियन है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। मैंने किसी को अब्यूज़ नहीं किया, मैंने किसी को हर्ट नहीं किया। अगर आपको फिर भी लगता है कि मैं गलत हूँ, मेरा तर्क गलत है, मैंने जो स्टोरी सुनाई बकरीद के पीछे की वो गलत है, तो आप कमेंट में बताइए। अगर मैं पूरा पूरा गलत साबित हुआ ये वीडियो हटा दूंगा, और अगर मैं सही साबित हुआ तो आप वो फॉलो करना शुरू करिए जो एक्चुअली में था, और कमेंट बताइए कि आपकी कौन सी अजीब चीज़ कटने वाली है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.